Hello Friends, आप देख रहे हैं family health care YouTube channel. मैं हूं संजय, स्वागत करता हूं आप सभी का। दोस्तों, आप लोगों में से काफी लोगों ने पूछा है कि oxygen concentrator के बारे में बताइए कि oxygen concentrator क्या होता है, क्या हम इसे घर के लिए यूज कर सकते हैं इस कोरोना टाइम में। सो उसी के बारे में हम लोग इस वीडियो के अंदर जानेंगे कि oxygen concentrator क्या होता है और इसे किस हद तक यूज किया जा सकता है, कौन से लोग इसे यूज कर सकते हैं, इन सब के बारे में हम लोग समझेंगे इस वीडियो के अंदर। इस वीडियो को पूरी देखें, उसके बाद हम ये भी जानेंगे कि आज के डेट में क्या-क्या इसके प्राइसेस चल रहे हैं, अमेज़न पे कौन-कौन सा अवेलेबल है, कौन सा सही है, क्या परफॉर्मेंस देता है, इन सब के बारे में हम जानेंगे। बस इस वीडियो को लास्ट तक देखें, स्किप ना करें, नहीं तो आपके समझ में नहीं आएगा। और वीडियो को प्लीज लाइक कर दें क्योंकि वीडियो आपके बहुत ही काम की होने वाली है। और पहली बार चैनल पर हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें, क्योंकि मैं इस टाइप की बहुत सारी वीडियोस लेकर के आने वाला हूं जो आपके लिए काफी हेल्पफुल साबित हो सकती है। तो आइए समझते हैं कि oxygen concentrator क्या होता है। तो एक्चुअली हो क्या रहा है इस कोरोना टाइम में, आपने सुना होगा कि ऑक्सीजन की बहुत ही ज्यादा किल्लत हो रही है। जब भी जिनको कोरोना हो जा रहा है वो हॉस्पिटल जा रहे हैं, हॉस्पिटल में भी बहुत ही ज्यादा किल्लत हो रही है, ऑक्सीजन मिल नहीं पा रहा है। और ऑक्सीजन मिल भी रहा है तो लोग अक्सर कोशिश कर रहे हैं कि पूरी तरह अगर रिकवरी नहीं हुआ है तो घर पे वो ऑक्सीजन रखना चाह रहे हैं इमरजेंसी केसेस के लिए, कि अगर कोई दिक्कत होती है तो हम घर में ही ऑक्सीजन रखें और उसको हम यूज करके जो है अपने ऑक्सीजन लेवल को बढ़ा पाएं। तो घर के लिए अगर आप cylinder रखते हैं तो हॉस्पिटल के लिए तो मिल ही नहीं पा रहा है, तो घर के लिए कैसे मिलेगा, ये भी एक बहुत बड़ा प्रश्न उठ जाता है। तो इस कंडीशन में आप जो है oxygen concentrator का यूज कर सकते हैं अपने घर के लिए। घर के लिए मैं क्यों कह रहा हूं, पहले इसको भी हम समझ लेते हैं। तो एक्चुअली होता क्या है कि जब आप हॉस्पिटल में जाते हैं तो ऑक्सीजन की जरूरत कई सारे कंडीशन में पड़ती है। जैसे ऑक्सीजन का एक लेवल होता है, एक स्वस्थ मनुष्य के अंदर 94% से ऊपर ऑक्सीजन होना चाहिए। जब उससे वो नीचे होने लगता है, 90 तक आता है, तो कुछ एक्सरसाइज वगैरह करके उसको बढ़ा लिया जाता है। लेकिन 90 से जब नीचे होने लग रहा है तो उस वक्त आपको अलग से ऑक्सीजन की बहुत ज्यादा जरूरत पड़ती है। रीजन उसका यह होता है कि जो हमारा लंग्स है वो ऑक्सीजन बना नहीं पाता क्योंकि वो इन्फेक्टेड हो जा रहा है। हवा में जो वातावरण है उसके अंदर ऑलरेडी 21% ऑक्सीजन है, 78% नाइट्रोजन है और 1% अदर सारी गैसेस हैं। तो ये जो 21% गैस है उसी से हमारा लंग्स जो है इतना ऑक्सीजन बना लेता है कि अलग से हमें ऑक्सीजन की जरूरत नहीं पड़ती है। लेकिन जब वही फेल होने लग गया, जब वो इन्फेक्टेड हो जाता है तो वो ऑक्सीजन नहीं बना पाता। उस कंडीशन में हमें 100% उसको ऑक्सीजन देने की जरूरत पड़ती है। उसी के लिए oxygen cylinder की जरूरत पड़ती है ताकि 100% हम ऑक्सीजन को दे सकें।
सांस लेने के लिए। तो वो जब 90 परसेंट से नीचे आने लग जाता है, मान लीजिए वो 82, 85 परसेंट के आसपास है, तो उस कंडीशन में जो आपको ऑक्सीजन की जरूरत पड़ेगी वो एक से लेकर के 10 लीटर पर मिनट की जरूरत पड़ेगी। तो इतना अगर आपको ऑक्सीजन मिल जाए तो आप जो है रिकवर कर जाएंगे, आपको ऑक्सीजन की वजह से आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। तो एक से 10 लीटर की अगर आपको रिक्वायरमेंट है एक से 5 लीटर के लिए, तो आप जो है oxygen concentrator से आप वो पूरी कर सकते हैं, क्योंकि oxygen concentrator एक प्रकार का मशीन है जो 15 से 20-25 किलो के आसपास इसका वेट होता है। और ये जो है, जो हवा है उसी हवा को लेकर के उसको कंप्रेस करके जो 21% ऑक्सीजन है, 21%, 21% करके ये 100% करके आपको दे देता है। ज़्यादा हम टेक्निकल में नहीं जाएंगे, इसके बहुत सारे पार्ट होते हैं, कैसे बनता है वो हम नहीं समझते हैं, बस इतना ही समझ लीजिए कि वही 21% को कलेक्ट करके ये 100% बना करके आपको दे देता है, जिससे आपका काम चल जाता है। लेकिन जब आपकी कंडीशन बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल हो जाती है, कहने का मतलब जब आपका ऑक्सीजन लेवल 80 से नीचे आने लग जाता है, मान लीजिए 50, 60, 70 इस लेवल तक चल रहा है, तो आपकी कंडीशन बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल हो जाती है, आप हॉस्पिटल में चले जाते हैं। तो हॉस्पिटल में जाने के बाद एक्चुअली जब ये कंडीशन रहेगी आपकी, तो आपका एक से पाँच लीटर, सात लीटर, आठ लीटर से काम नहीं चलेगा। उस वक्त जो आपके बॉडी को रिक्वायरमेंट होती है वो तीस लीटर, चालीस लीटर, पचास लीटर तक की रिक्वायरमेंट होती है। और उस वक्त जो है ये oxygen concentrator उसकी पूर्ति नहीं कर सकता। उस वक्त आपको cylinder लेना ही पड़ेगा। cylinder ही, जो ऑक्सीजन के cylinder आते हैं जो हॉस्पिटल में लगते हैं, वही इस कमी को पूरा कर सकता है। और उस वक्त आप घर में रख करके भी क्या करेंगे, क्योंकि उस वक्त जो है आपको हॉस्पिटल में होना पड़ेगा, डॉक्टर की निगरानी में रहना पड़ेगा। लेकिन अगर आपका ऑक्सीजन लेवल 80 से ऊपर है तो आप जो है आराम से इस oxygen concentrator को घर पे रख सकते हैं और उससे आप जो है ऑक्सीजन लेवल को रिकवर कर सकते हैं। तो ये कोरोना टाइम में ही नहीं, इसके अलावा कई बार ऐसी कंडीशन हो जाती है जिनको अस्थमा वगैरह है, इस टाइप की जिनको प्रॉब्लम है, जिनको सांस लेने में दिक्कत है, सांस से रिलेटेड प्रॉब्लम है, उनको कई बार ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है। तो ऐसे कंडीशंस के लिए ये oxygen concentrator एनफ है, उस कंडीशन को ये संभाल लेगा, बिल्कुल भी दिक्कत आने वाली नहीं है। तो इस टाइप की जिनको प्रॉब्लम है या फिर जिनको एक बार कोरोना हो गया है, बाद में डर है कि ऑक्सीजन नहीं मिलेगा तो क्या करेंगे, तो वो लोग ये oxygen concentrator अपने घर में रख सकते हैं, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। ये एक से लेकर दस लीटर के आसपास पर मिनट में आता है, एक से पाँच लीटर, पाँच लीटर बहुत होता है नॉर्मल कंडीशन में। उससे ऊपर की जब रिक्वायरमेंट होगी तो आप ऑलरेडी हॉस्पिटल में जाएंगे, घर पे आपका काम चलने वाला नहीं है। तो ये है oxygen concentrator.
आइए अब हम समझते हैं कि अमेज़न पे कौन-कौन से हैं और कौन-कौन सा क्या-क्या प्राइसेस उसके हैं, इसके बारे में हम समझ लेते हैं। तो सबसे पहला ये है एक्सटोर का, आप ये देख सकते हैं। ये oxygen concentrator जो है 1 से 6 लीटर पर मिनट आपको प्रोवाइड कराएगा। और ये जितने भी oxygen concentrator होते हैं ये 90 टू 96% ही दे पाते हैं, 100% आपको नहीं देंगे। 100% के लिए आपको cylinder ही लेना होगा, वो भी 100% नहीं देता, 98 टू 99% आपको दे पाता है। तो आपको जो है ये 90 टू 96% तक जो है ऑक्सीजन प्रोवाइड करा देगा। और ये 1 टू 6 लीटर पर मिनट आप इससे जो है आउटपुट इसका ले सकते हैं। अगर आपको ये बाय करना है तो इसको बाय कर सकते हैं। ये तीस हजार रुपए के आसपास में ये आपको मिल जाता है और इसको कुछ भी रिफिल वगैरह कराने का झंझट नहीं है। आप लीजिए, इलेक्ट्रिक से 220 वोल्ट एसी से चलता है और बिल्कुल भी आपको ऑक्सीजन देता रहेगा। उसके बाद जो है वो है सेंटाफिल का, ये 1 से 5 लीटर पर मिनट आपको ऑक्सीजन प्रोवाइड कराएगा। और सबसे बड़ी बात इन सारे oxygen concentrator की ये होती है कि इसमें टाइमर वगैरह सब कुछ फिट होता है। आप लगा करके टाइमर वगैरह सेट कर सकते हैं, कब क्या देना है, कब कितना ऑक्सीजन देना है, ये सब सारी चीजें इसके अंदर सेट कर सकते हैं। और उसके बाद जो है आप इसको लगा करके भूल सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं होती है। तो इस तरीके से आप इसको ले सकते हैं। उसके बाद जो है यूबेकॉन का ये वाला मॉडल है, ये 7 लीटर पर मिनट के लिए आता है और इसका प्राइस भी पैंतीस हजार रुपए के आसपास आपको मिलेगा। पिछला वाला जो था वो भी पैंतीस हजार रुपए के आसपास। ये प्राइसेस हमेशा ऊपर नीचे होते रहते हैं। इन सब का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से जो है एक बार ट्राई करें, करंट प्राइस आपको पता लगेगा। उसके बाद ये है यूवेल का, ये भी 5 लीटर का ही आता है, 5 लीटर पर मिनट आपको प्रोवाइड कराएगा और ये 38 से चालीस हजार रुपए के आसपास में हमेशा वेरी कर रहा होता है। ये प्राइस हमेशा ऊपर नीचे हो सकता है। करंट प्राइस के लिए आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जरूर क्लिक करें। उसके बाद ये है ओजेल का, ये भी आपको 5 लीटर पर मिनट ही आपको ऑक्सीजन प्रोवाइड कराएगा और इसका प्राइस 48 से पचास हजार के आसपास रहता है। ये जितने सारे हैं, इसके अलावा भी बहुत सारे ब्रांड आपको अमेज़न पर मिल जाएगा, कोई भी अपने हिसाब से आप बाय कर सकते हैं। इन सब का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मैंने दिया हुआ है, जो सही लगे, जो आपके बजट में लगे, सब सही है। होम यूज के लिए बिल्कुल दिक्कत नहीं है, आप इसको यूज कर सकते हैं। जिनको इस टाइप का शक है, डाउट है, वो अपने घर में जरूर रखें ताकि इस कोरोना काल में आप अपने आप को बचा सकें और टेंशन से मुक्त रह सकें। दोस्तों वीडियो कैसा लगा, इन्फॉर्मेशन कैसा लगा, प्लीज आप कमेंट में बताएं। अगर वीडियो अच्छी वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। पहली बार चैनल पर हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल पर क्लिक कर दें, क्योंकि मैं इस टाइप की बहुत सारी वीडियोस लेकर के आता रहता हूं जिसकी इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए आप लोगों का दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।